Welcome to all of you of the special class. Vocab special class में आप लोगों का स्वागत है। चाहे आप cgl की प्रिपरेशन कर रहे हो, cpo की, CHSL की या MTS exam की, ये सीरीज आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है क्योंकि इसमें हम 5000 + words आपको सिखाने वाला हूँ। ये है लेक्चर नंबर 4। इससे पहले एक इंट्रोडक्शन क्लास और लेक्चर नंबर 1 से लेक्चर नंबर 4 तक मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ। ये है लेक्चर नंबर 5। तो जो लोग सीक्वेंस वाइज देखना चाहते हैं, आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ। उस प्लेलिस्ट सेक्शन में मैंने फोल्डर क्रिएट कर चुका हूं 5000 + words की फोल्डर। वहां से आप सीक्वेंस वाइज लेक्चर देख सकते हो। लेक्चर नंबर 1 टू 4 वहां आप देख सकते हो। हम 5000 + words में आपको क्या-क्या कवर अप कराने वाले हैं। One word substitution, idioms and phrase, synonym antonyms, phrasal verbs, confusing words. तो आज का हमारा सेशन बेस्ड ऑन किस पे है, one word substitution as well as synonym antonyms, यानी मेनली फोकस इस पे है। चलिए, जो हमारा टेक्निक है फिर से वही बता दूं, code and trick techniques, pictures techniques and root method. तो आज का हमारा जो सेशन है वो रूट मेथड बेस्ड ऑन किस पे, रूट पे है। यानी रूट मेथड के थ्रू कैसे हम वर्ड्स को विदाउट मतलब रटे हुए उसको याद कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और जो लोग TELEGRAM CHANNEL पे ज्वाइन नहीं किए हैं, इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में आपको TELEGRAM CHANNEL का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। चलिए अब बात करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं कुछ आपको वर्ड लिखना चाहूंगा। जैसे मैंने लिखा ईगोइस्ट, मैंने लिखा ईगोटिस्ट, ठीक है, मैंने लिखा इंट्रोवर्ट, मैंने लिख दिया एक्सट्रोवर्ट, ठीक है। तो इस तरह से देखो यहां पे मैं आपको समझाना चाहता हूं रूट का मतलब क्या है कि यहां पे देखो ईगो एक रूट है, ठीक है। यहां पे देखो इंट्रो एक रूट है, भर्ट एक रूट है, उसी तरह से एक्स्ट्रो एक रूट है और वर्ट एक रूट है। तो इसका कुछ ना कुछ, यानी कि इस वर्ड को आपको याद नहीं रखना पड़ेगा, इस वर्ड की मीनिंग आप डायरेक्टली निकाल लोगे अगर आपको उसका रूट पता हो तो, ठीक है। जैसे देखो एक और मैंने वर्ड ले लेता हूं एम्बीवर्ट, एक मिनट थोड़ा सा वेट कीजिएगा। जैसे मैंने एक और वर्ड ले रहा हूं यहां पे एम्बीवर्ट। जैसे यहां पे आप देखोगे तो एम्बी क्या है, एक वर्ड रूट है और वर्ट क्या है, एक रूट है। यानी रूट से आप इस सारे वर्ड्स की मीनिंग इजीली निकाल सकते हो बिना रटे हुए। और एक चीज और मैं बता दूं कि इस सेशन का आज मेन पर्पस क्या है, वो क्या-क्या चीजें मैं कवर अप कराऊंगा। सबसे पहले आपको रूट की मीनिंग बताऊंगा, उसके बाद उस रूट को अप्लाई करेंगे हम वर्ड्स में, ठीक है। और ये सारे वर्ड्स आपके एग्जाम में पूछे गए हैं ssc exam में, ठीक है। थर्ड आपको क्या है, मैच द कॉलम मैं दूंगा, मैच द कॉलम, जिससे क्या होगा कि आप जो वर्ड्स पढ़े उसका यूज कहां पे करना है, कैसे आपको समझना है, वो चीज पता चल जाएगी। और एक आपको होमवर्क रहेगा इसी वर्ड से रिलेटेड, जिसमें आपको एस या नो का आंसर देना है। आपको 10 क्वेश्चन होंगे, उस 10 क्वेश्चन का आंसर देना है। तो जो लोग सीक्वेंस फॉलो कर रहे हैं उनको आज ये भी, ये सारी चीजें आपको और होमवर्क आपको कंप्लीट करके इस सीरीज को एंड करना है। और यकीन मानो जिस तरह से आप करते जाओगे ये होमवर्क करना ही नहीं पड़ेगा, ये होमवर्क आपके जुबान से हो जाएगा लास्ट तक अगर आपने इस वीडियो को देखा तो। यानी आप होमवर्क में रटना ही नहीं पड़ेगा, ये वर्ड्स की मीनिंग आपको लाइफ टाइम के लिए याद हो जाएगा। जैसे देखो, ईगो एक रूट है जिसका मतलब होता है सेल्फ या आई। सेल्फ मतलब खुद, आई मतलब मैं, यानी सेल्फ या आई। अल्टर एक रूट है जिसका मतलब होता है अदर, ठीक है। इंट्रो एक रूट है जिसका मतलब होता है इनसाइड। एक्स्ट्रो एक रूट है जिसका मतलब होता है आउटसाइड। वर्टो एक रूट है जिसका मतलब होता है टर्न। एमबी रूट है जिसका मतलब होता है बोथ। और मीजिन रूट है जिसका मतलब होता है हेट। एंथ्रोप्स एक रूट है जिसका मतलब होता है मैनकाइंड। गाइनी रूट है जो किसके लिए यूज किया जाता है, वोमेन के लिए। और गेमस जिसका मतलब होता है मैरिज। ये सारे रूट हैं और इसके क्या है, ये मीनिंग है। अब इससे रिलेटेड, क्योंकि ये सिर्फ एक जगह यूज नहीं आएगा, कहीं भी आप वर्ड में अगर ईगो वर्ड आए इसका मतलब आप पता कर लोगे, अल्टर आए इसका मतलब आसानी से उस वर्ड का मीनिंग पता कर लोगे बिना रटे हुए। अब एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको सारा दिखाना चाहता हूं। सबसे पहले देखो ध्यान से, सबसे पहले यहां से आते हैं ईगोइस्ट। अब देखो ईगो क्या है, एक देखो मैंने अभी बताया था कि ईगो, ईगो क्या है, एक रूट है जिसका मतलब होता है सेल्फ या आई। तो ईगोइस्ट का, अब ईगो का मतलब ही पता चल गया सेल्फ, यानी अपने आप से रिलेटेड होगा, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, सेल्फिश, ठीक है। यानी जो पर्सन क्या हो, अपने ही बारे में हमेशा सोचे, अपने ही खुद का फायदा सोचे, उसको हम बोलते हैं ईगोइस्ट, ठीक है। ईगोइस्ट पर्सन क्या होगा, जो सेल्फ के बारे में सोचेगा। अब देखो सेकंड है ईगोटिस्ट। ईगो रूट है जिसका मतलब क्या होता है, सेल्फ या आई। तो ईगोटिस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, जो दूसरों, जैसे मान लो चार पर्सन बात कर रहे हैं, first second third and fourth. मान लो ये first second third and fourth, four पर, फोर पर्सन है, ठीक है, रटना नहीं है वर्ड को, फोर पर्सन है। इस फोर पर्सन ने सभी ने अपने अपने बातों को, सभी ने अपने अपने बात, सभी ने अपने अपने कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू से सभी ने अपने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, यानी सभी लोगों ने अपने बताया इस पॉइंट पे क्या हो सकता है, इस पॉइंट पे क्या हो सकता है। ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है ना, सभी की बातों को काटकर अपने ही बातों को रखना चाहता है, यानी सबसे ऊपर ये पर्सन अपना बात रखना चाहता है। यानी एक ऐसा पर्सन जो अपना बात सबसे ऊपर रखना चाहता हो, उस वो सोच रहा है कि जो मैंने बोला वही सबसे ऊपर रहना चाहिए, बाकी सभी लोग मेरे से नीचे रहे, यानी मेरी बात सबसे ऊपर होनी चाहिए। यानी जिसको हम बोल सकते हैं the height of कंसीट, ठीक है, द हाइट ऑफ कंसीट यानी जो अपने ही बातों को सबसे ऊपर रखना चाहता हो उसे हम बोलते हैं ईगोटिस्ट, ठीक है। चलिए थर्ड है आपको अल्ट्रुइस्ट। अब देखो मैंने एक वर्ड रूट बताया था अल्टर, अल्टर मतलब मैंने बताया था क्या होता है, अदर। तो देखो अल्ट्रुइस्ट, अल्टर यहां से आ रहा है तो इसका मतलब होता है welfare of other, welfare of other, यानी जो हमेशा दूसरों के ही बारे में सोचे, दूसरों की भलाई के बारे में सोचे, उसको हम क्या बोलते हैं, अल्ट्रुइस्ट। अल्टर वर्ड से पता चला अदर, यानी यहां से अल्ट्रुइस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, जो दूसरों के बारे में सोचे, जो दूसरों की भलाई के बारे में सोचे, उसको हम क्या बोलते हैं, अल्ट्रुइस्ट। चलिए इंट्रोवर्ट, मैंने देखो अभी बताया था रूट इंट्रो, इंट्रो मतलब क्या होता है, इनसाइड। फिर मैंने बताया था एक्स्ट्रो, एक्स्ट्रो मतलब क्या होता है, आउटसाइड। और मैंने वर्ट, वर्ट का मतलब मैंने बताया था टर्न। अब देखो जैसे इंट्रोवर्ट, इंट्रो मतलब इनसाइड, वर्ट मतलब टर्न यानी मुड़ना। यानी अगर मैं बात करूं इसका मतलब क्या हो गया, टर्न थॉट्स इनसाइड। देखो रटना पड़ा इस वर्ड का मीनिंग, नहीं रटना पड़ा। इसका मतलब होता है इंट्रोवर्ट का मतलब यह हुआ कि जो पर्सन अकेला रहना पसंद करता हो, यानी जो पर्सन, जैसे मान लो कि जो पर्सन पीपल के साथ रहना ना पसंद करता हो, जो पर्सन अकेला रहना पसंद करता हो, जो जिसके थॉट्स, वो अपना थॉट्स अपने अंदर ही रखना चाहता हो, जो बाकी लोगों को बताना नहीं चाहता हो, उसको हम बोलते हैं इंट्रोवर्ट। जैसे आपको देखो एग्जाम्पल के तौर पे सोचो, साइंटिस्ट, साइंटिस्ट्स क्या होते हैं, वो अकेला रहना पसंद करते हैं और अपनी ही थॉट्स अपने पास ही रखना चाहते हैं और उसी पे क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं। फाइनली वो बात को बताते हैं जब उनका रिसर्च सक्सेसफुल हो जाता है। चलिए एक्सट्रोवर्ट, एक्सट्रो का मतलब क्या होता है, अभी मैंने बताया था आउटसाइड, और वर्ट का मतलब होता है टर्न, यानी टर्न थॉट्स आउटसाइड। इसका मतलब यह है कि जो पर्सन बहुत सारे लोगों के बीच रहना पसंद करता हो, जो अपनी थॉट्स को हर जगह बताना चाहता हो, उसको हम बोलते हैं एक्सट्रोवर्ट। अब आते हैं एम्बीवर्ट। देखो मैंने एक रूट बताया था एम्बी, एम्बी मतलब मैंने बताया था कि बोथ। अब देखो यहां से एम्बी, एम्बी मतलब बोथ, वर्ट मतलब होता है टर्न, यानी जो क्या हो, इंट्रोवर्ट भी हो और एक्सट्रोवर्ट भी हो, यानी बोथ इंट्रोवर्ट एंड एक्सट्रोवर्ट, ठीक है। यानी जिसका नेचर ऐसा हो जो कुछ चीजें अपने आप के अंदर रख, रहना भी पसंद करता हो और अपने आप को बताना भी पसंद और बाकी सारी चीजों को बताना भी पसंद करता हो। नॉर्मल पीपल कैसे होते हैं, एम्बीवर्ट होते हैं। साई पर्सन, साई पर्सन कैसे होते हैं, यानी जो साई पर्सन शांत रहना पसंद करते हैं वो इंट्रोवर्ट होते हैं, और जो बहुत ज्यादा हर जगह मतलब देखते हो कि हर जगह ही अपने बातों को रखना ही चाह रहे हो तो एक्सट्रोवर्ट होते हैं। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट आता है मिस एंथ्रोप। अब देखो मैंने आपको एक बताया था मीजेन और दूसरा मैंने बताया था एंथ्रोप। इसका मतलब मैंने बताया था जहां भी है ये रहे, इसका मतलब होता है हेट और इसका मतलब होता है मैनकाइंड। तो अब देखो यहां पे एम आई एस, इसका मतलब क्या हो गया? हेट। एंथ्रोप, एंथ्रोप का मतलब क्या होता है? मैनकाइंड, यानी क्या बोल सकते हो? हेट मैनकाइंड। हेट मैनकाइंड यानी मानव जाति से क्या हो, मानव ह्यूमन बीइंग से क्या हो, जिसको नफरत हो, वो क्या कहला, तो वो उसके लिए वर्ड क्या यूज करेंगे हम? मिस एंथ्रोप। अब देखो नेक्स्ट वर्ड है मीजोगाइनिस्ट। अभी मैंने बताया था मीज मतलब क्या होता है? हेट। और मैंने एक वर्ड बताया था gyne, G Y N E, gyne जो वर्ड आता है, गाइन वर्ड जो आता है ये वोमेन के लिए आता है, यानी औरत के लिए आता है। तो बताओ हेट, मीजो मतलब हेट, गाइनी मतलब वोमेन के लिए रिलेटेड, यानी जिसको क्या हो, हेट वोमेन, यानी जिसको औरत से नफरत हो वो उसको क्या बोलेंगे? मीजोगाइनिस्ट। चलिए अब देखो नेक्स्ट उसके बाद है मीजोगेमिस्ट। मीजो मतलब क्या हो गया? हेट। और मैंने अभी बताया था जी ए एम ओ एस, गोमस, मतलब इसका रूट का मतलब होता है मैरिज। तो बताओ यहां पे गेमिस्ट यानी जिसको क्या हो, इसका मतलब हो गया मैरिज, यानी जिसको क्या हो, हेट मैरिज, जिसको शादी से नफरत हो, उसको हम क्या बोलेंगे? मीजोगेमिस्ट। और एसिटिक, एसिटिक ऐसा पर्सन होता है जो सारी सुख सुविधाओं को छोड़ करके वो मतलब अकेला रहना पसंद करता है, यानी उसको भौतिक सुख सुविधाएं से नहीं मतलब है, उसको फिजिकली सारी कुछ चीजों से नहीं मतलब है। तो इसीलिए एसिटिक पर्सन वैसा पर्सन होगा जिसको हम क्या बोलते हैं कि वो सारी सुख सुविधाओं को छोड़ करके वो सिर्फ दूसरे जीवन को व्यतीत करना पसंद करता हो। जैसे हम बोलते हैं मॉन्क। मॉन्क क्या होते हैं? सन्यासी। सन्यासी कैसा जीवन पसंद करते हैं? एसिटिक, यानी एसिटिक पर्सन, यानी जिसको हम कहेंगे सन्यासी को ही बोलते हैं एसिटिक। ठीक है, चलिए तो ये था, ये था हमारा दस वर्ड। अब इस दस वर्ड का देखो कैसे कैसे एप्लीकेशन करेंगे, इसको मैं तीन से चार बार आपको बताऊंगा, देखना किस तरह से आपको ये वर्ड्स याद रहेंगे। सबसे पहला जो होगा हमारा, अभी देखिए अब आते हैं हम इस पे, ईगोइस्ट, एन इसलिए लगा हुआ है क्योंकि वोवेल साउंड्स का प्रोनाउंसिएशन आ रहा है ईगोइस्ट, इसीलिए एन लगा हुआ है। ईगोइस्ट का मतलब मैंने अभी बताया था, ईगो एक रूट है जिसका मतलब होता है सेल्फ, यानी मी फर्स्ट, यानी जो क्या पर्सन हो, सेल्फिश हो, जो, जो अपने ही बारे में सब कुछ सोचे कि मैं ही सबसे पहले हूं। ईगोटिस्ट, ईगो मतलब मैं, और टिस्ट लगा है इसका मतलब होता है हाइट ऑफ कंसीट, यानी जो अपनी ही बातों को सभी के सामने रखना पसंद करता हो, जो अपनी ही बातों को सबसे ऊपर रखना पसंद करता हो, उसको बोलते हैं ईगोटिस्ट। अल्टर, अल्टर मतलब होता है अदर, यानी अल्ट्रुइस्ट पर्सन कैसा होगा, जो दूसरों के बारे में सोचे, वेलफेयर ऑफ अदर्स, यानी लेट मी हेल्प यू, इसका मतलब ये हुआ कि जो दूसरों के बारे में सोचता हो कि मैं तुम्हारी सहायता कर दूं, हमेशा दूसरों के बारे में ही सोचे, ठीक है। इंट्रोवर्ट, इंट्रो, इंट्रो मतलब इनसाइड, वर्ट का मतलब क्या होगा, टर्न, यानी मैंने बताया था ना टर्न थॉट्स इनसाइड, मैंने अभी बता चुका हूं कैसे। इसका मतलब हो गया कि लीव मी एलोन, इसका मतलब ये नहीं हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अकेला रहना पसंद करता हो, वो बाकी 10 लोगों 20 लोगों के बीच नहीं रखना पसंद करता हो, वो अपने थॉट्स अपने अंदर ही रहना पस, रखना पसंद करता हो। एक्सट्रोवर्ट, एक्सट्रो मतलब आउटसाइड, वर्ट मतलब टर्न, यानी लेट्स डू इट टुगेदर, यानी जो ऐसा पर्सन हो जो अकेला नहीं रहना पसंद, सभी लोगों के बीच रहना पसंद करता हो। एम्बीवर्ट, एम्बी मतलब मैंने बताया था बोथ, वर्ट मतलब क्या, टर्न। बताओ नाइदर एक्सट्रीम, इसका मतलब क्या है, एम्बीवर्ट पर्सन क्या होगा, इंट्रोवर्ट भी होगा एज वेल एज एक्सट्रोवर्ट, यानी बोथ इंट्रोवर्ट एंड एक्सट्रोवर्ट, ठीक है। यानी एक ऐसा पर्सन जो इंट्रोवर्ट भी हो, यानी जो अपनी बातों को अकेला भी रहना पसंद करता हो कुछ, और कुछ सोशल लोगों के बीच, 10 लोगों के बीच भी रहना पसंद करता हो। नॉर्मल पीपल कैसे होते हैं, ऐसे ही होते हैं, ठीक है। जैसे हम आप और कैसे हैं भाई, हम अकेले भी रह सकते हैं और बाकी लोगों के साथ भी रह सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट, मिस एंथ्रोप। देखो मिस मतलब मैंने बताया था हेट, एंथ्रोप मतलब मैंने बताया था मैनकाइंड, यानी जिसको क्या हो, हेट मैनकाइंड, यानी जिसको क्या हो, पीपल से नफरत हो, जिसको ह्यूमन बीइंग से नफरत हो, यानी people are no damn good, यानी जिसको हेट, जो क्या करे, हेट मैनकाइंड, यानी जिसको मानव जाति, अगर मैं बात करूं पीपल से क्या हो, नफरत हो। मिजोगैनिस्ट, मिजो का मतलब क्या हो गया, हेट, और गायनी वर्ड किसके लिए आता है, वोमेन के लिए, यानी women are no damn good, that means hate women, यानी जो औरत से क्या करे, नफरत करे, उसको हम क्या बोलते हैं, मिजोगैनिस्ट। मिजोगैमिस्ट, देखो मिजो मतलब हेट, गेमस मतलब वर्ड किसके लिए आया था, मैरिज के लिए। तो बताओ जिसको क्या हो, हेट मैरिज, जिसको शादी से नफरत हो उसको क्या कहेंगे हम? मिजोगैमिस्ट। उस पर्सन को हम क्या बोलेंगे? मिजोगैमिस्ट, जो शादी से क्या करता हो? नफरत करता हो, मैरिज से नफरत करता हो। देखो यहाँ पे मैंने लिखा भी हूं, यहाँ पे मैं अपने आप को हटा भी दूं, देखो ध्यान से, marriage is an institution and who wants to live in marriage, यानी मैरिज एक क्या है? इंस्टीट्यूशन है, और क्या वो रहना पसंद करेगा इंस्टीट्यूशन में? तो जो मिजोगैमिस्ट पर्सन है वो रहना नहीं पसंद करेगा, नो। मिजोगैमिस्ट पर्सन क्या करता है? मैरिज से नफरत करता है, यानी हेट मैरिज, ठीक है। एसिटिक, एसिटिक पर्सन, मैंने एसिटिक मैंने बताया था ना, एसिटिक मतलब क्या होता है? जो सारी सुख सुविधाओं को छोड़ दे, यानी वो अपने अलग ही दुनिया में जीना पसंद करे, उसको वो लग्जरी लाइफ, ये सारी चीजें सुख सुविधाओं को छोड़ करके। जैसे हम बोलते हैं ना मॉन्क, मॉन्क क्या होते हैं? सन्यासी। तो सन्यासी के लिए ही नॉर्मली हम बात करते हैं एसिटिक। एसिटिक पर्सन वैसा पर्सन होगा जो क्या होगा, सारी सुख सुविधाओं को छोड़ करके, मोह माया को छोड़ करके वो अलग ही रहना पसंद करता है, यानी that the flesh is here to here to, यानी वो सारा कुछ सुख सुविधा परसू अपना जो भी उसका हो, जैसे मैं हूं, मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, ये सारी सुख सुविधाओं को छोड़ दे तो उसको बोलते हैं एसेटिक पर्सन, यानी स्पेशली आता है सन्यासी के लिए। तो आई होप ये सारी वर्ड्स फिर आपने रिपीट कर लिया, अब आप दोबारा नहीं भूल पाओगे। अब आते हैं देखो इसका यूज, एप्लीकेशन कहां पे करना है, देखो ध्यान से एप्लीकेशन अभी मैं, अब देखो ये मैच द कॉलम है, ठीक है, मैं देख लेता हूं मैं विजिबल हूं कि नहीं, नहीं हूं ना, ठीक है। अब देखो ये मैच द कॉलम है, जो मैंने आपको बताया उसका एप्लीकेशन है। देखो कैसे याद रखोगे, ईगोइस्ट पर्सन कैसा था, जो अपने ही बारे में सोचे, अपने ही बारे में सेल्फिशनेस हो, तो देखो कौन सा मैच करेगा, टर्न थ्रो आउटसाइड नहीं, हेट मैरिज नहीं हो सकता, टॉक अबाउट अकम्प्लिशमेंट नहीं हो सकता, हेट पीपल नहीं हो सकता, यानी कौन सा हो सकता है, देखो यहां पे है, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, जी, बिलीव इन सेल्फ एडवांसमेंट, यानी जो अपने ही आप को सबसे ऊपर रखना चाहता, जो अपने आप में ही बिलीव करे, यानी जो अपने आप को सेल्फिशनेस नेचर दिखाए कि जो हूं मैं ही हूं, उसको हम बोलते हैं ईगोइस्ट। ईगोटिस्ट, ईगोटिस्ट मैंने बताया था ना, जो दूसरों अपनी ही बातों को सबसे ऊपर रखना सीखे, द हाइट ऑफ कंसीट, यानी जो अपनी ही बात को सबसे ऊपर रखना चाहे, तो क्या होगा, देखो इसका कौन सा मैच कर जाएगा, ये मैच करेगा, टॉक्स अबाउट एकम्प्लिशमेंट, यानी क्या करे, जो अपने ही बातों को सबसे ऊपर प्रेजेंट करना, प्रेजेंट कर रहा हो। अल्ट्रुइस्ट, अल्ट्रुइस्ट का मतलब मैंने बताया था जो क्या करे, दूसरों के बारे में सोचे, यानी अल्टर मतलब ही होता है क्या है, अदर, तो जो दूसरों के बारे में सोचे उसको हम क्या बोलेंगे, अल्ट्रुइस्ट। कौन सा आंसर मैच करेगा, देखो यहां पे, हाँ इसका आंसर ये है, Is interested the welfare of others, यानी जो दूसरों की वेलफेयर करने में ही क्या हो, इंटरेस्टेड हो, जो दूसरों को हेल्प करने में ही इंटरेस्टेड हो, यानी दूसरों के बारे में ही सोच रहा हो अपने से ज्यादा, तो उसको बोलते हैं अल्ट्रुइस्ट। चलो इंट्रोवर्ट, इंट्रोवर्ट मतलब मैंने बताया था कि जो भाई अकेला रहना पसंद करे या जो अपने थॉट अपने आप में ही रखना पसंद करे, तो देखो इसका कौन सा मैच कर जाएगा, ये टर्न थॉट्स इनसाइड, यानी जो अपने थॉट्स को अंदर ही रखना पसंद करता हो। एक्सट्रोवर्ट यानी भाई जो सभी लोगों के बीच रहना पसंद करता हो, यानी जो अपने थॉट्स, जो अपने विचार है सभी के लोगों के बीच प्रेजेंट करना, करना पसंद करता हो, तो क्या हो जाएगा इसका, यहां पे देखो कौन सा आंसर मैच कर जाएगा, ये टर्न, टर्न थॉट्स आउटसाइड, यानी जो अपने विचार को हर जगह बताना चाहता हो। एम्बीवर्ट, देखो एम्बीवर्ट से ही पता चलता है कि बोथ और वर्ट मतलब टर्न, यानी जो इंट्रोवर्ट भी हो और एक्सट्रोवर्ट भी हो, यानी कौन सा आंसर मैच करेगा इसका, इसका मैच करेगा ये turn thoughts both inside and outside, यानी जिसके थॉट्स विचार अंदर रखने के भी हो और बाहर रिप्रेजेंट करने के भी हो। मिस एंथ्रोप, देखो मीज मतलब हेट, एंथ्रोप मतलब मैनकाइंड, जिसको किससे नफरत हो, जिसको नफरत हो पीपल से या मैनकाइंड से, तो कौन सा आंसर हो जाएगा, हेट पीपल, यानी जिसको मैनकाइंड से नफरत हो, यानी ऑप्शन नंबर डी। मीजोगेमिस्ट, देखो मीजो का मतलब hate, gyne G Y N, gyne किसके लिए आता है, ओमेन के लिए, यानी जिसको औरत से नफरत हो उसको हम करेंगे मीजोगैनिस्ट, जो पर्सन औरत से नफरत करता हो यानी हेट ओमेन। चलिए नेक्स्ट मीजोगेमिस्ट, मीजो वर्ड का मतलब क्या हो गया, हेट, गेमोस वर्ड का मतलब होता है मैरिज, जिसको किससे नफरत हो, शादी से नफरत हो, यानी हेट मैरिज। आई होप आपको समझ में आ गया। और एसिटिक, एसिटिक का मतलब मैंने बताया था जो सारी सुख सुविधाओं को छोड़ करके लग्जरी लाइफ ना जी करके बल्कि वो अलग ही दुनिया में जीना पसंद करे। तो देखो ध्यान से देखो क्या इसका हो जाएगा, ई हो जाएगा, does not pursue pleasures of the flesh, यानी जो क्या करे अपनी जो उसको परस्यू वो नहीं कर रहा है जिसको उसको सुख सुविधाएं सारे कुछ छोड़ करके, यानी हम हमेशा याद रखना एसिटिक किसके लिए आता है, सन्यासी के लिए, मॉन्क के लिए हम यूज करते हैं एसिटिक पर्सन। एसिटिक पर्सन ऐसा पर्सन होगा जो सारी सुख सुविधाओं को छोड़ करके वो अलग ही दुनिया में रहना पसंद करता हो, ठीक है। चलिए तो ये था हमारा कि हमने पहले रूट सीखा, रूट के बारे में उसके किस तरह से मीनिंग को विदाउट फॉर्मेशन बिना रटे याद कैसे करना है, एंड थर्ड आपको फिर मैंने उस वर्ड की मीनिंग अगेन बताया, and fourth match the column, and last जो है आपके साथ क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन डिस्कस कर देता हूं।
Is egoist, is an egoist selfish, yes या नो। आपको क्या करना है, कैसे कमेंट्स में रिप्लाई दोगे, 10 क्वेश्चन है, वही जो मैंने आपको वर्ड सिखाया। पहला ऐसे लिखोगे, पहला का अगर एस है तो एस, नो है तो नो लिखना है। सेकेंड का एस या नो में देना है रिप्लाई। थर्ड क्वेश्चन का इस तरह से देखो नंबरिंग की गई है 1 2 3 4, और ये 10 के 10 आपको रिप्लाई करना है। कल ये मैं होमवर्क सबसे पहले कराऊंगा तो आप मैच भी कर सकते हो। देखो is an is an egoist person selfish, क्या इगोइस्ट पर्सन सेल्फिश होता है? अगर एस तो एस, अगर नहीं तो नो, आपको ठीक है रिप्लाई देना है। एस ओब्लिक नो में, एस या नो में ही रिप्लाई देना है। Is modesty one of the character of the egoist, modesty मतलब होता है सील या विनम्र, यानी क्या सील या विनम्र one of the characteristics of egotist, यानी इगोटिस्ट का एक कैरेक्टरिस्टिक्स है कि सील विनम्र। अगर एस तो एस, नो तो नो। अगर आपने मेरी मीनिंग अच्छे से देखा होगा जिस तरह से मैंने समझाया था तो आप सारे क्वेश्चन कर लोगे। Third question, is an, is an altruist selfish, क्या अल्ट्रुइस्ट सेल्फिश होते हैं? एस या नो में रिप्लाई देना है। देखो does the introvert pay much attention to himself, अब एस या नो, यानी क्या जो इंट्रोवर्ट होते हैं वो अपना सारा का सारा पे ऑफ अटेंशन यानी ध्यान अपने आप में ही रखते हैं, एस या नो में रिप्लाई देना है। Fifth, does an extrovert prefer solitude to companionship, companionship, क्या जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं वो प्रेफर करते हैं सॉलिट्यूड मतलब अकेला, एकांत, एकांत या अकेलापन। क्या एक्सट्रोवर्ट पर्सन जो अकेलापन रहना पसंद करता है, क्या करता है या नहीं, प्रेफर करता है कि नहीं, आपको एस या नो में रिप्लाई देना है। चलिए next question, question number 6, are most normal people are ambivert, क्या most of the normal people ambivert होते हैं? चलो एस या नो में रिप्लाई देना है। Does a misanthrope like people, क्या जो मिसएंथ्रोप होते हैं वो पीपल को लाइक करते हैं? Does a misogamist enjoy the company of women, क्या जो मिजोगैमिस्ट होते हैं वो वोमेन के साथ रहना इंजॉयमेंट पसंद करना चाहते हैं? Does an ascetic leads a life of luxury, क्या एसेटिक जो होते हैं वो लग्जरी लाइफ पसंद करना चाहते हैं? Does a misogamist try to avoid the marriage, क्या जो मिजोगैमिस्ट होते हैं वो मैरिज को अवॉइड करते हैं कि नहीं करते हैं? यानी अवॉइड का मतलब कि शादी करना, शादी से दूर रहना पसंद करते हैं क्या? एस या नो में रिप्लाई देना है। अगर आपने मेरी 10 वर्ड्स सीखा और 10 रूट, मैंने जो रूट सिखाया था उसको आपने रिमेंबर कर लिया, लर्न कर लिया, मैच द कॉलम किए होंगे, तो ये सारे क्वेश्चन आप 10 के 10 करेक्ट करोगे। और कैसे रिप्लाई करना है कमेंट्स बॉक्स में, एक चीज मैं आपको बता दूं, कमेंट्स बॉक्स में आपको कैसे रिप्लाई करना है। पहला का एस है तो एस, नो है तो नो। सेकंड का एस या नो में, अगर सेकंड का मान लो नो है तो नो लिखना है। थर्ड अगर एस है तो एस लिखना है, यानी एस या नो में रिप्लाई देना है नंबरिंग करते हुए। जो लोग भी पढ़ रहे हैं उनको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा आज का सेशन। और ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके ssc exams में आए हुए थे।
Thank you, bye bye, मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। देखिए आपको तीन काम करना है अपने साइड से, ईमानदारी से वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना, और ईमानदारी से आप चाहो तो व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप में अदर जगह भी शेयर कर दोगे। इससे क्या होगा, मेरे चैनल का, देखो मैं डायरेक्टली खुल के बोलता हूँ, मेरे चैनल का भी ग्रोथ होगा तो जिससे मैं रेगुलर आपको वीडियो दे पाऊंगा, और आपका भी ग्रोथ होगा कि आपको बहुत सारे वर्ड्स आपको याद नहीं रखने पड़ेंगे, आप tricks, code and tricks technique, word root and इस सारे मेथड से आसानी से सीख जाओगे। और कमेंट्स में आप रिप्लाई जरूर करना कि इस SERIES से आपको हेल्प मिल रहा है कि नहीं। अगर हेल्प मिल रहा है तो डेफिनेटली रिप्लाई करो, इससे मेरे को पता चलता है कितने लोगों को हेल्प मिलना शुरू हुआ और कितने लोगों का vocab का पोर्शन जो था उससे प्रॉब्लम धीरे धीरे स्टार्ट खत्म होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में। Thank you.